हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आज हम करने वाले हैं इनवर्स प्रोपोर्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो आज हम देखेंगे, इससे पहले मैंने जो वीडियो डाली थी उसमें मैंने बताया था कि डायरेक्ट प्रोपोर्शन में जो क्वेश्चन होते हैं उसको कैसे सॉल्व करते हैं। Now will do this. तो अच्छे से देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, है ना। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे डायरेक्ट प्रोपोर्शन क्या होता है। डायरेक्ट प्रोपोर्शन में हमने पढ़ा है एक्स अपॉन जो वाई है उसकी वैल्यू जो है वो सेम आनी चाहिए। अगर मैंने यहाँ पे लिया three by six and two by four लिया तो इन दोनों का सिंपलेस्ट फॉर्म वन बाई टू आएगा, राइट। सेम विद that, तो हम ये कह सकते हैं कि ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन में है। इनवर्स प्रोपोर्शन में क्या होता है, जो एक्स अपॉन वाई लिया ना हमने, इसमें क्या करना होता है, एक्स इंटू वाई जो है उसकी वैल्यू सेम आनी चाहिए। कैसे, जैसे मैंने यहाँ पे लिया थ्री बाई फोर ले लिया और टू बाई सिक्स ले लिया, एंड पहले इन दोनों का ही देख लो। तो इसमें अगर आप देखोगे three into four, three into four twelve आ रहा है एंड टू सिक्स are twelve आ रहा है, तो हम कह सकते हैं ये इनवर्स प्रोपोर्शन में है। तो ये एक्स वन और वाई वन हो गया, ये x two and Y two, तो मतलब हम कह सकते हैं x one into Y one, x one into Y one equals to होना चाहिए x two into Y two. इसका मल्टीप्लाई इससे करोगे ट्वेल्व आया, तो एक्स वन वाई वन, ये हम करते हैं ना एक्स अपॉन वाई ऐसे करके, ऐसे क्वेश्चन गिवन होंगे, और ये एक्स टू और वाई टू दोनों का मल्टीप्लाई करके सेम वैल्यू आ रही है, तो ये है इनवर्स प्रोपोर्शन। I hope आपको ये समझ में आया होगा बेसिक कॉन्सेप्ट कि डायरेक्ट प्रोपोर्शन और इन, इनवर्स प्रोपोर्शन के क्वेश्चन कैसे करते हैं। Now will do the question जो यहाँ पे गिवन है हमें, आप देख सकते हैं determine whether x and y are inverse proportion और नॉट। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ए में एक्स अपॉन वाई की वैल्यू गिवन है, आप देख सकते हैं पहले क्वेश्चन वन बाई फाइव, तो वन इंटू फाइव करोगे तो फाइव आएगा, टू टेन जा ट्वेंटी आ रहा है, एंड थ्री फिफ्टीन जा क्या होता है फोर्टी फाइव होता है, एंड फोर ट्वेंटी जा एट्टी होता है। तो हम कह सकते हैं ए जो है वो इन, इनवर्स प्रोपोर्शन नहीं है। बी में देख सकते हैं फाइव वन थर्टी है, तो फाइव इंटू थर्टी करोगे तो वन फिफ्टी आ रहा है, टेन फिफ्टीन जा होता है one fifty, and seventy five to जा होता है वन फिफ्टी, वैसे ही फिफ्टी इंटू थ्री करोगे तो वन फिफ्टी। तो बी क्या है इनवर्स प्रोपोर्शन में, क्योंकि सबकी वैल्यू जो है वो सेम आ रही है, राइट। सी में देख सकते हैं टेन इंटू ट्वेंटी फाइव करोगे तो क्या आ रहा है, ten into twenty five twenty five आ रहा है, फाइव फाइव से भी ट्वेंटी फाइव होता है, एंड ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव होता ही है, एंड ये पॉइंट टू फाइव है, यहाँ पे दो जीरो है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो फिर से ट्वेंटी फाइव आएगा। That means question number C is also in inverse proportion. D देखते हैं, डी में एक्स और वाई का मल्टीप्लाई करो, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा fifteen, and one point five into ten fifteen, but one by twelve क्या फिफ्टीन आएगा आंसर? नहीं आएगा। तो हमें कंक्लूजन में क्या निकला यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर वन में जो है ए नहीं है इनवर्स प्रोपोर्शन, बी बी है, सी भी है इनवर्स प्रोपोर्शन, डी जो है वो नहीं है। तो I hope आपको इस तरीके से ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे, है ना, ये एग्जाम्पल्स। Now question number two करेंगे। Given that x and y vary inversely, find the missing values. First of all हमें इसमें जो इन्होंने दिया है एट बाई थ्री, इसका मल्टीप्लाई करके हमें इन सबको देखना है कि क्या ये इक्वल, मतलब कि कौन सा नंबर यहाँ पे रखोगे तो ये इनवर्स, इनवर्स प्रोपोर्शन में होंगे नंबर सिंपली। तो मैंने वही बताया था ना, x one into y one equals to x two into y two करके देखना है। तो चलो देखते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे पहला क्वेश्चन लिखा है, देख सकते हैं, मैंने आपको बताया था x one into y one equals to x two into y two करना है। जस्ट ये फॉर्मूला ध्यान रखना है। तो क्या करना है, अब ये एट इंटू थ्री कर दो, eight into three equals to हमें ये ट्वेल्व पता है, that means twelve, y two नहीं पता, ये वाई टू हो गया तो वाई टू लिख दो। अब जब वाई टू इधर लेके आओगे तो क्या होगा, एट इंटू थ्री को डिवाइड कर देगा क्या, ट्वेल्व, राइट। तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर अपॉन में ट्वेल्व, आंसर क्या आ जाएगा टू, राइट, क्या आया टू। वैसे ही अब इसको फाइंड आउट करना है तो फिर से लिखो एट इंटू थ्री, ये पहला का हो गया, दूसरा eight into three equals to हमें एक्स टू नहीं पता, एक्स टू मल्टीप्लाई सिक्स। अब देखो मैं दूसरा बताती हूँ कैसे करना है। ये सिक्स है ना और ये एट इंटू थ्री है, सामने सामने भी डिवीजन होता है, चाहे आप इस तरीके से कर लो चाहे इस तरीके से। थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स, अब टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो हमारी एक्स टू की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। समझ में आया? नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसी में ही वन हुई, तो eight into three equals to हमें एक्स थ्री पता है, हाँ एक्स टू आप लिख सकते हो यहाँ पे, एक्स टू मैंने लिख दिया था ना, ये एक्स टू और एक्स वन फिर से लिख दो, कोई बात नहीं। एक्स टू तो पता ही है ना, वन मल्टीप्लाई वाई टू। अब देखो वन का मतलब कुछ नहीं होता, तो ये एट इंटू थ्री क्या हो जाएगा, twenty four equals to y two. तो हमें क्या कंक्लूजन निकला, ये, ये और ये, ये यहाँ पे टू हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा हमारा फोर और ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, राइट। I hope आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन नंबर वन।